हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर ए के आज़ाद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Medical Dost। दोस्तों, मुझे आए दिन रोज़ाना 10 से 15 कमेंट मिल रहे हैं कि सर हमें मर्दाना ताकत बढ़ाने के लिए कोई यूनानी माजून बता दीजिए जिसको हम कुछ दिन इस्तेमाल करके अपनी मर्दाना कमजोरी को दूर कर सकें या शरीर में आई कमजोरी को दूर कर सकें, भूख को बढ़ा सकें, इम्यूनिटी पावर को बूस्ट कर सकें। इन तरह के कमेंट रोज़ाना मुझे मिल रहे हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में एक ऐसा ज़बरदस्त माजून मैं बताऊंगा जिसके मात्र कुछ दिन के इस्तेमाल से आप मैन फोर्स और विगोरा बिल्कुल भूल जाएंगे इस्तेमाल करना। जी दोस्तों, ये माजून खास तौर से उन लोगों के लिए है जिन्हें प्राइवेट पार्ट में बिल्कुल तनाव नहीं आता या फिर वो बार-बार शीघ्र पतन के शिकार हो जाते हैं या वीर्य बिल्कुल पानी की तरह पतला है, धात की समस्या है, नाइट फॉल की समस्या है या फिर उनके शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी, सुस्ती मालूम देती है, आए दिन बस चक्कर आता है, अच्छी भूख नहीं लगती, सेहत भी दिन ब दिन डाउन होती चली गई है। तो इन तरह की सारी समस्याओं को दूर करता है ये बेहतरीन माजून। दोस्तों, अभी देखा जाए तो लाइफ स्टाइल सभी लोगों का काफ़ी ख़राब हो गया है। आप किसी से कह दीजिए दोस्तों कि आप चना भिगा कर खाएं या फिर साग, पालक, हरी सब्जियों का इस्तेमाल करें तो कोई भी इस पे अमल नहीं करेगा। सबको चाहिए चिकन, मटन, इन चीज़ों पे लोग ज़्यादा, अ, अभी ख्याल कर रहे हैं और फास्ट फूड का भी लोग काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। दोस्तों, कहीं ना कहीं ये चीज़ें आपके ब्लड को ख़राब करता है, गाढ़ा करता है, जिससे आप चाह कर भी आपके प्राइवेट पार्ट में तनाव नहीं आता, यानी कि आपको ब्लड फ्लो आपका बिल्कुल जीरो हो गया है शरीर में, यानी कि सही तरीके से जब ब्लड फ्लो नहीं होगा तो आपको तनाव की कमी देखने को मिलेगी और टाइमिंग की भी कमी देखने को मिलेगी। तो इसलिए दोस्तों, मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपकी लाइफ स्टाइल बिल्कुल ख़राब है, साग सब्जियों का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करते हैं, फल फ्रूट्स का इस्तेमाल बिल्कुल न-, नहीं करते हैं, ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करते हैं, तो आज से ही शुरू कर दें। चिकन का कम से कम इस्तेमाल करें, चिकन मटन कम से कम इस्तेमाल करें। हाँ, लेकिन दोस्तों आप मछली का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, मछली में ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि आपके टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट करते हैं, erectile this function या प्री, premature education ki samasya ko Dur करते हैं, या फिर आपके, अ, बॉडी, बॉडी में ब्लड फ्लो स्लो हो गया है या ब्लड गाढ़ा हो गया है तो उसे भी ठीक करता है। मछली आप इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही जो चीज़ें मैंने बताई उसे इस्तेमाल करें और जो चीज़ें मैंने मना किया है उसे बिल्कुल आप इस्तेमाल ना करें। साथ ही दो से चार किलोमीटर पैदल रोजाना चलें। भले ही आपके पास बाइक है, बाइक को इग्नोर करें, आप रोजाना दो से तीन किलोमीटर पैदल चलें। एक से दो घंटे आप एक्सरसाइज करें, यानी कि अपने शरीर का पसीना जरूर बहाएं, तब आपके बॉडी में ताकत और फुर्तीलापन आपको देखने को मिल जाएगा। ये चीज़ें भी करें और जो मैं माजून बता रहा हूं आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देरी ना करते हुए उस माजून के बारे में जानते हैं। दोस्तों वो माजून है, ये आपको तीन चार कंपनियों का माजून मिल जाएगा। मैं जो बता रहा हूँ हमदर्द कंपनी का है। यह है majun Jalali, यानी कि आपके शरीर में अगर नापुंसकता की समस्या है तो उसे बिल्कुल ख़त्म कर देता है। माजून majun Jalali आपको दो चार कंपनियों को मिल जाएगा, जैसे कि आ, हमदर्द कंपनी का आता है, रेक्स फार्मा का आता है, डेल डे, और भी बहुत से कंपनियों का आता है। तो मैं जो अभी बता रहा हूँ स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा उस माजून का फोटो। ये कुछ इस तरह के पैक में देखने को मिल जाता है। तीस ग्राम का पैक आता है और जिसकी कीमत की बात करें, हमदर्द कंपनी का सस्ता है, अस्सी रुपये का आपको एक डब्बा मिल जाता है जिसमें तीस ग्राम माजून होता है। ये माजून बेस में बनाया गया है, एक पेस्ट होता है। और इसके अंदर दोस्तों मैं बता दूं काफ़ी अच्छे अच्छे जड़ी बूटियां जैसे कि अश्वगंधा और और भी चीज़ें इसमें डाली गई हैं जो कि आपको अंदर से ताकत देता है, शरीर को सुस्त नहीं होने देता और टाइमिंग को भी बढ़ाता है। तो ये आपको 30 ग्राम के पैक में देखने को मिल जाता है, अस्सी रुपया दाम है। डोज में बाद में बताऊंगा, इसके पहले फायदे पे नज़र डाल लेते हैं। तो दोस्तों जिन लोगों को premature education ki samasya है या erectile this function ki samasya है, यानी कि premature ejaculation यानी कि बार बार उन्हें शीघ्र पतन हो जाता है, बिस्तर पर जाते हैं और एक दो मिनट अभी काम किए तब तक उन्हें जो है शीघ्र पतन हो गया और उन तरह के लोग काफ़ी चिड़चिड़े हो जाते हैं, मेंटली रूप से डिस्टर्ब हो जाते हैं, उनके शर दिमाग पे काफ़ी तनाव आ जाता है बार बार शीघ्र पतन होने की वजह से। तो सबसे पहले खासियत खासियत इस माजून की ये है कि ये आपके शीघ्र पतन की समस्या को दौड़ ख़त्म करता है, टाइमिंग को 40 से 45 मिनट करता है, दिमाग को रिलैक्स करता है, टेंशन तनाव को दूर करता है, अच्छी नींद लाता है और सुस्ती को दूर करता है। तो ये पहला इसका फायदा है। दूसरे फायदा की बात करें तो ये erectile this function ki samasya को भी दूर करता है, यानी कि जिन लोगों के प्राइवेट पार्ट में बिल्कुल तनाव नहीं आता, या किसी तरह से तनाव एक दो मिनट के लिए आता है लेकिन संभोग क्रिया करने पर फौरन ढीला पड़ जाता है। और इस तरह के लोग किसी तरह से एक बार तो कर लेते हैं लेकिन दोबारा जब मन बनाते हैं तो उनका प्राइवेट पार्ट उनका साथ नहीं देता और वो चाह कर भी दोबारा नहीं कर पाते। तो ये काफ़ी असरदार है, काफ़ी पावरफुल है। नाम से ही पता चल रहा होगा कि majun Jalali है ये हमदर्द कंपनी का, यानी कि आपके अंदर की कमजोरी को बिल्कुल जला देता है और शरीर को शक्तिशाली बना देता है। तो इसे जब आप लेंगे तो मैं दोस्तों बता दूं, आपके प्राइवेट पार्ट में एक से डेढ़ घंटे तनाव बिल्कुल बना रहता है। आप एक बार नहीं, दो से तीन बार भी आनंद ले सकते हैं बिस्तर पे और आपका प्राइवेट पार्ट ढीला नहीं पाता पड़ता। यानी कि ये आपके शीघ्र पतन और तनाव न आने की समस्या को भी जड़ से ख़त्म करता है। साथ ही कमजोरी, आलस को दूर करता है, अच्छी भूख लगाता है, डाइजेशन प्रक्रिया को मजबूत करता है, इम्यूनिटी पावर को बूस्ट करता है और आपके रग रग में जोश और ताकत को भर देता है। काफ़ी अच्छा है। अगर आपने बहुत से माजून इस्तेमाल करके थक चुके हैं और आपको कोई रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो उन कंडीशन में आप हमदर्द का majun Jalali एक बार जरूर इस्तेमाल करें, आपको हंड्रेड परसेंट फायदा मिलेगा। अब जान लेते हैं दोस्तों इसे कौन से लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो जिनको डायबिटीज़ की शिकायत है या किसी अदर बीमारी की दवा चल रही है तो उन तरह के लोग अगर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो एक बार अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही इस्तेमाल करें। डोज की बात करें तो अगर आपकी समस्या चार साल पाँच साल पुरानी है तो आप इसे जो है अट्ठारह साल से ऊपर के लोग यही ले सकते हैं। इसे जो है समस्या पुरानी होने पर आप दस दस ग्राम सुबह शाम गुनगुने गाय या भैंस के दूध से करीब दो तीन महीना लें। अगर आपकी समस्या हल्की फुल्की है तो आप पाँच ग्राम दिन में दो बार ले सकते हैं। दोस्तों मैं बात करूं, अगर आपके स्पर्म काउंट की समस्या है या फिर वीर्य बहुत ही पतला है तो उन कंडीशन में इस माजून के साथ आप डाबर का धातु पौष्टिक चूर्ण भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसे एक एक चम्मच सुबह शाम लें और इसे भी दस दस ग्राम सुबह शाम लें, दूध से, गुनगुने दूध से लेना है और तीन महीने इस्तेमाल करें, आपकी हर समस्या जड़ से ख़त्म हो जाती है और आपको कोई भी एलोपैथिक ड्रग की सहारा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती।